दिवाली आने वाली है दोस्तों, और आज हम बना रहे हैं खाजा, जिसे हम चिरौटे भी कहते हैं, और ये मिठाई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ढेर सारी परतों वाली और एकदम रसीली। बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाएँगे और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएँगे ताकि आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बने। मैं आपको एक खाजा यहाँ पर तोड़कर भी दिखा रही हूँ कि चाशनी इसके अंदर तक गई है, बहुत ज़्यादा रसीला है। ट्रेडिशनली तो इसे मैदे से बनाया जाता है, लेकिन आज हम इसे गेहूँ के आटे से बनाकर तैयार करेंगे ताकि ये ज़्यादा हेल्दी बने। khaja mithai या फिर चिरौटे बनाने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पर डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। आप गेहूँ के आटे की जगह पे यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें दो चम्मच सफ़ेद तिल ऐड करेंगे। तिल ऐड करने से मिठाई देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और खाने में क्रंची लगती है। इसके बाद हम इसमें मोइन के लिए घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच देसी घी इसमें ऐड कर रही हूँ। आप घी की जगह पे यहाँ पर ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों घी डालने से मिठाई ज़्यादा खस्ता बनती है। हलवाई लोग इसमें घी ही डालते हैं। अब आटे में घी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारे आटे में घी अच्छे से लग जाए। और इसके बाद आटे की हम मुट्ठी बांध कर देखेंगे। अगर आटा इस तरह से इकट्ठा हो रहा है, इसका मतलब इसमें जो मोइन हमने डाला है वो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको लगे कि इस तरह से आटा इकट्ठा नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी या तेल और भी डाल सकते हैं। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। हमें जो इसका आटा लगाकर तैयार करना है वो बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। तो मीडियम सॉफ्ट सा डो हम लगाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है। जिस तरह से हम पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमने ये आटा लगाया है। अब हम आटे को ढक कर रेस्ट के लिए पाँच दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए गैस पर हमने एक पैन को रखा है और इसमें हम डाल देंगे एक कप चीनी और साथ ही हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे और गैस के फ्लेम को ऑन कर लीजिए और चीनी को हम घुलने तक पका लेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि चीनी यहाँ पर अच्छे से घुल गई है। इसके बाद फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैं दो हरी इलायची को तोड़कर इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसमें थोड़े से केसर के धागे भी डाल सकते हैं। मेरे पास इस टाइम पे केसर नहीं था तो मैंने ऐड नहीं किया है। और साथ ही यहाँ पर मैं एक pinch yellow powder food colour add कर रही हूँ। अगर आप इसमें केसर ऐड कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है दोस्तों, आप चाहें तो इसमें ऐड कीजिए, अगर नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। देखिए चाशनी को हमने चीनी घुलने के बाद दो मिनट के लिए पका लिया है। यहाँ पर चाशनी थोड़ा सा गाढ़ी हो गई है। चाशनी में हल्का सा तार बनने लगे, बस इतना ही हमें इसे पकाना है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। अब हम जल्दी से आटे को चेक कर लेते हैं। आटे को रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। एक बार आटे को इस तरह से मसलते हुए चिकना कर लेंगे। अब आटे को हाथों में उठाकर थोड़ा सा इसे इस तरह से रोल करेंगे। तो मैंने इसे चकले पर रख लिया है और अब हम आटे को दो भाग में इस तरह से काट लेंगे। अब आटे की एक लोई को फिर से हम रोल करेंगे। तो देखिए इस तरह से हाथों से आपको इसे रोल करना है। लोई का एक रोल बन गया है, इसी तरह से दूसरा भी बनाकर तैयार कर लीजिए। इसके बाद देखिए हम यहाँ पर लोइयाँ काटेंगे। तो एक रोल में से मैं सात लोइयाँ काट रही हूँ। तो दोनों रोल को आपको इसी तरह से काटना है। दोनों में से हमने सात सात लोइयाँ इस तरह से काटेंगे और मैं इन्हें उठाकर पहले बाउल में रख देती हूँ। तो दूसरे रोल में से भी हम सात लोइयाँ काट कर तैयार कर लेंगे। सात सात लोई के हमें यहाँ पर दो सेट बनाने हैं। तो इन्हें हम उठाकर बाउल में रख लेंगे और अब हम इन्हें बेलेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर आप इसे बेल लीजिए। थोड़ा सा हमें इसे पतला ही बेलना है। एक रोटी हमने यहाँ पर बेल ली है, इसे हम उठाकर प्लेट में रख लेंगे और बाकी की लोइयों को भी इसी तरह से बेल कर तैयार कर लेंगे। अब देखिए थोड़ा सा सूखा आटा मैंने चकले पर लगाया है और एक रोटी को रख लिया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा देसी घी इस तरह से हाथों से लगा देंगे। घी लगाने के बाद थोड़ा सा सूखा आटा हम इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे और इसके बाद इसके ऊपर दूसरी रोटी रखेंगे। दूसरी रोटी के ऊपर भी हमें इसी तरह से घी लगाना है। रोटियों में घी और सूखा आटा लगाने से दोस्तों खाजा में ढेर सारी परतें बनती हैं। वैसे तो इसके लिए साटा भी बनाया जाता है। अगर आप साटा बनाना चाहते हैं तो थोड़े से सूखे आटे में थोड़ा सा मेल्ट किया हुआ घी मिलाकर आप साटा बना सकते हैं, उसे भी आप लगा सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर पहले थोड़ा सा घी लगाया है रोटी के ऊपर और इसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा। दोस्तों यहाँ पर सात रोटी हमने यहाँ पर लगा दी है और अब हम इसे देखिए थोड़ा सा बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है, बस थोड़ा सा बेल करना इसे बढ़ा लीजिए। सातों रोटियों में घी और सूखा आटा लगाने के बाद दोस्तों हमने इसे बेल लिया है और अब हम इसे देखिए इस तरह से रोल करेंगे। हमें इसे टाइट ही रोल करना है। तो जब आप इस तरह से किनारे तक आ जाएं तब आपको यहाँ पर थोड़ा सा पानी लगाना है। पानी लगाने से इसके जो किनारे हैं वो अच्छे से चिपक जाएंगे और जब हम खाजा के पीसेस को काटेंगे तो वो खुलेंगे नहीं। पानी लगाकर आप इसे हाथों से थोड़ा सा फिर से रोल कर लीजिए और बस इसके बाद अब हम इसके पीसेस को काटेंगे। तो पहले किनारे थोड़ा सा काट कर हटा दीजिए और इसके बाद आधा आधा इंच की दूरी पर हम देखिए खाजा के पीसेस को इस तरह से काटेंगे। अभी हमने एक रोल ही काटा है तो मैं आपको एक पीस देखिए यहाँ पर दिखा देती हूँ। अच्छा दोस्तों, आप चाहो तो इसे हाथों से थोड़ा सा सेट करके इस तरह भी इन्हें फ्राई कर सकते हैं। इससे भी इनकी बहुत अच्छी शेप आती है और आप इनके अंदर लेयर्स भी देख सकते हैं, कितनी सारी परतें इनके अंदर बनी है। तो आप चाहो तो इस तरह से हाथों से थोड़ा सा सेट कर लीजिए, या फिर आप देखिए इन्हें इस तरह से हाथों से थोड़ा सा प्रेस कीजिए और हल्के हाथों से हमें इसे बेलना है। बिल्कुल भी आपको प्रेशर नहीं देना है। इसे बेलते वक्त थोड़ा सा बस इसे बेल लीजिए। मैं इन्हें बेल कर ही फ्राई करने वाली हूँ। तो चलिए यहाँ पर हमने इन्हें हल्के हाथों से बेल लिया है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था।
तेल को दोस्तों यहाँ पर हमें बिल्कुल हल्का गर्म करना है, बिल्कुल भी तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। हल्के गर्म तेल में ही आपको इन्हें फ्राई करना है। और आप थोड़ी देर में देखेंगे कि ये अपने आप तेल में ऊपर तैरने लगते हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिए। जब ये तेल में ऊपर तैरने लगे तब हम इन्हें हल्के हाथों से इस तरह से पलट देंगे और अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा सुंदर कलर आ गया है। और दोस्तों आप इनके अंदर ना लेयर्स भी देख सकते हैं, कितनी अच्छी लेयर्स इनमें बन गई हैं। बस इन्हें फ्राई करते वक्त गैस का फ्लेम लो रखना है ताकि ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चे ना रहें। तो यहाँ पर ये फ्राई हो गए हैं तो हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। खाजा का यहाँ पर एक बैच फ्राई हो गया है और अब हम इन्हें तुरंत ही चाशनी में डाल देंगे। चाशनी यहाँ पर हल्की सी गर्म है। चाशनी जब हल्की सी गर्म होगी तो इनके अंदर तक अच्छे से जाएगी। अब हम इन्हें चाशनी में देखिए चम्मच के साथ अच्छे से डिप कर देंगे ताकि ये अच्छे से चाशनी में डूब जाएं। एक से दो मिनट तक हम इन्हें चाशनी में रखेंगे और इसके बाद हम इन्हें चाशनी में से निकाल कर दूसरी छलनी में इस तरह से डाल देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो इनके साथ ना आए। दोस्तों आज जो हमने ये खाजा बनाया है ये मीठा खाजा है। आप इसे इसी तरह से नमकीन खाजा भी बना सकते हैं, तो आपको इन्हें शुगर सिरप में डिप करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और जब आप इसका आटा लगाएं तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल लीजिएगा और बस इसी तरह से इन्हें बनाकर फ्राई कर लीजिएगा तो आपके ये नमकीन स्नैक्स तैयार हो जाएंगे। खाजा का यहाँ पर दूसरा बैच फ्राई हो गया है और इसे फ्राई करने के बाद तुरंत ही आप इन्हें चाशनी में डाल दीजिए और दो मिनट के बाद हम इन्हें चाशनी में से निकाल लेंगे। दिवाली के इस खास त्यौहार पर इस आसान सी रेसिपी को एक बार ट्राई करना तो बिल्कुल बनता है दोस्तों। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। मैं आपको एक खाजा तोड़कर दिखा देती हूँ और आप इसका साउंड भी सुन लीजिए, ये कितना ज़्यादा खस्ता है और चाशनी इसके अंदर तक गई है।